हेलो व्यूअर्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सब बिहार सरकार के सातवें चरण की शिक्षक बहाली के बारे में। एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और खुशखबरी भरी एक नोटिस जारी हुआ है, सातवां चरण की नियमावली जारी हुआ है। इस नियमावली में कुछ नया चीज़ ऐड किया गया है, तो उस चीज़ को हम लोग समझते हैं। तो आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दिया गया है बिहार सरकार द्वारा और आज के डेट में दस चार दो हज़ार तेईस को। तो इसको बारीकी से हम लोग समझते हैं। जितने भी आप लोग जो टीचर्स अभ्यर्थी हैं उन लोगों के लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट नोटिस होने वाली है जो आज बिहार सरकार ने इसको जारी किया। इसमें फर्स्ट में दिया हुआ है कि भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ नौ के परंतु के अधीन प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए बिहार राज्यपाल के द्वारा राज्य के प्राथमिक, मध्य माध्यमिक, उच्च माध्यमिक, उत्क्रमित उच्च माध्यमिक, नव स्थापित उच्च माध्यमिक विद्यालयों में अध्यापक के पद पर नियुक्ति एवं उनके सेवा शर्त के विनिश्चित करने हेतु निम्नांकित नियमावली बनाया गया है। तो एक नियमावली जारी किया है आपके सातवां चरण की वैकेंसी के लिए। तो उस नियमावली में क्या नया चीज़ दिया हुआ है इसमें आप लोग देख सकते हैं। ये सब सारे यहाँ पे दिया हुआ है संक्षिप्त नाम और विस्तार परिणाम इसमें दिया हुआ है। तो इसको मेन टॉपिक की बात करते हैं तो मेन टॉपिक में इसमें क्या दिया हुआ है, इस टॉपिक पर हम लोग सीधे पहुँचते हैं। इस टॉपिक में क्या दिया हुआ है तो सबसे पहले तो आपका क्या होना चाहिए, इसमें नियमावली में फर्स्ट नियमावली में दिया हुआ है कि आप भारत के नागरिक हों और साथ में बिहार राज्य का स्थायी निवासी हों। सिर्फ बिहार के ही कैंडिडेट इस पे आ, इसका फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे और इसके लिए एक और एग्ज़ाम्स लिए जाएंगे। जो अभ्यर्थी सीटेड बीटेट एस्टेट जितने भी आपके शैक्षणिक अर्हता जो होती है समय समय पे जो पास हैं वे लोग एक और आयोग द्वारा निर्धारित आपका एक एग्ज़ाम होगा और विद्यालय अध्यापक के सभी पद पद सीधी नियुक्ति से भरे जाएंगे और जो भी अब शिक्षक होंगे वह सीधे राज्य सरकार के कर्मी कहे जाएंगे, राज्य सरकार के कर्मी होंगे। और ये आयोग द्वारा एक और एग्ज़ाम लिया जाएगा जो सीटेट स्टेट जो पास है उनके लिए। तो इसमें दिया हुआ है कि वे लोग भी भाग ले सकते हैं जो आपके अभी कार्यरत हैं, छठा चरण में जो कार्यरत जो जितने भी शिक्षक हैं वे लोग भी भाग लेकर यहाँ पे नियमित हो सकते हैं, राज्य सरकार का दर्जा ले सकते हैं। तो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट यहाँ पे नोटिस देखने को मिल सकता है। और आगे बात करते हैं और जितने भी इसमें आयु है, नियम है और आरक्षण है, टोटल पहले जैसा ही है और इसमें कोई नया बदलाव हुआ नहीं है। सिर्फ नया ये चीज़ आया है कि आपका एक आयोग के तरफ से एक एग्ज़ाम लिया जाएगा और जो भी आपके पहले से जो छठा चरण है या इससे पहले जितने भी आपका एग्ज़ाम बहाली हुआ है उसके आधार पर नहीं होगा, आयोग के आधार पर होगा दोस्तों। तो आप लोग के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट नोटिस है। अगर आप चाहते हैं इस नोटिस को विस्तृत रूप से पढ़ना तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इस लिंक पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और इस नोटिस को ध्यानपूर्वक पढ़ सकते हैं दोस्तों। तो अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी इस तरह की वीडियो लेकर आएँ तो आपके पास नोटिफिकेशन आसानी से पहुँच जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो बाय, जय हिंद।